सुप्रभात बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लासेस में मैं अनामिका पांडे आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज हम व्याकरण संबोध के अंतर्गत शब्द भंडार का अध्ययन करेंगे। बच्चों, जिस प्रकार अनाज का भंडार होता है, उसी प्रकार यहाँ हम शब्दों के भंडार देखेंगे। आइए देखते हैं। कई शब्द अपने में विस्तृत अर्थ समेटे होते हैं। वह नजर तो एक आता है, परंतु उसमें अनेक शब्द समाये होते हैं। ऐसे शब्दों को ही एकार्थी शब्द या फिर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। ये शब्द प्रायः संस्कृत से लिए गए हैं। आइए परिभाषा जानें। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या एकार्थी शब्द। भाषा में अनेक शब्दों के स्थान पर जिस एक शब्द को बोलकर भाषा को अधिक प्रभावशाली एवं आकर्षक बनाया जाता है, उस एक शब्द को एकार्थी शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है। जैसे कि उदाहरण देखें, जो देश की रक्षा करे से क्या कहते हैं? सैनिक। साथ पढ़ने वाले सहपाठी। जादू दिखाने वाला जादूगर। जन्म से अंधा जन्मांध कहलाता है। इसी प्रकार भेड़ बकरी को पालने वाला गडरिया, जिसके आर पार देखा जा सके पारदर्शी। सब कुछ जानने वाला सर्वज्ञानी, जो किसी से ना डरे निडर। पत्र बांटने वाला डाकिया कहलाता है, जिसके मन में दया हो दयालु। जिसे गिना ना जा सके अनगिनत। जिसकी उपमा ना दी जा सके अनुपम। तो ऐसे शब्दों को विस्तार से ना लिख करके एक शब्द में बोला जाता है, लिखा जाता है, इसीलिए इसे एकार्थी शब्द कहते हैं। श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। हिंदी भाषा में अनेक शब्द ऐसे हैं जो एक या आधे अक्षर या मात्रा अं-, अंतर के बावजूद सुनने में, देखने में, पढ़ने में एक से लगते हैं, किंतु उनके अर्थ में बहुत अंतर होता है। ऐसे शब्दों को श्रुति सम अर्थात सुनने में एक जैसे लगने वाले शब्द या भिन्नार्थक, भिन्नार्थक से तात्पर्य अर्थ में भिन्नता रखने वाले शब्द कहे जाते हैं। आइए परिभाषा समझें। श्रुति संभिन्नार्थक शब्द ऐसे अनेक शब्द होते हैं जिनका उच्चारण प्राय समान होता है, किंतु अर्थ में भिन्नता होती है। ऐसे शब्दों को श्रुति संभिन्नार्थक शब्द कहते हैं।
उदाहरण देखें, कंगाल और कंकाल, दोनों में कितना अंतर है? ग और क का अंतर है, लेकिन अर्थ में कितनी भिन्नता आ गई है। देखिए, कंगाल यानी गरीब और कंकाल यानी हड्डी का ढांचा। इसी प्रकार अवधि और अवधि, अवधि छोटी के मात्रा के नाम से काल या समय, और इसका मात्रा भिन्नता के कारण अवध की एक भाषा के नाम से जाना जाता है। दोनों में सामान्य सी भिन्नता है, लेकिन इसके अर्थ में विशेष भिन्नता है। कुल, कुल यानी होता है वंश। कूल, कूल कहा जाए तो क्या हो जाएगा, इसका अर्थ बदल जाएगा, किनारा हो जाएगा। अनिल, अनिल यानी होता है हवा। यदि यहाँ पर ई का मात्रा न लगे, अनल हो जाए, तो इसका अर्थ में विपरीत अर्थ प्रकट करने वाला हो जाता है। देखिए हवा और आग में कितनी भिन्नता है। अगम, अगम जहाँ पहुँचा न जा सके। आगम यानी शास्त्र। चिंता और चिता में भी देखेंगे, चिंता यानी होता है दुविधा में रहना और चिता यानी शव चलाना। नीर, नीर यानी होता है जड़, जल, और नीड़ यानी घोंसला। बंद यानी खुला नहीं और बद यानी बुरा। देखिए एक बिंदी के कमाल को आप, बंद यानी जो बंद रहता है, एयर पैक रहता है, उसे हम बंद डिब्बा कहते हैं ना, और यहाँ बद कह देने से बुरा इसका अर्थ हो जाएगा। तरंग, तरंग यानी होता है लहर, लेकिन तुरंग यानी घोड़ा।
आज की क्लास में बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।